तो अगर आपका भी मीठा खाने का मन है तो आप भी इस डिश को बनाकर एकदम ट्राई कर सकते हैं। ये बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है और खाने में उतनी ही ज़्यादा tasty लगती है। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली video के notification आप तक पहुंच जाएं। और अगर video अच्छी लगी तो प्लीज़ से प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में बताना कि ये जो डिश मैंने बनाकर तैयार करी है वो आपको कैसी लगी है और आपने जो बनाकर तैयार करी है वो बिल्कुल इसी तरीके से बनकर तैयार हुई है या फिर नहीं हुई है। तो चलिएगा, एकदम मज़ेदार सी, एकदम लजीज, एकदम स्वादिष्ट recipe हम बनाना एकदम स्टार्ट करते हैं। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। तो चलिएगा, इस डिश को बनाने के लिए मैंने ये जो बारीक वाली सूजी होती है वो थोड़ी सी मोटी होती है, मैंने वो सूजी ली है। तो चलिएगा, मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है। अब मैं उसमें जितनी मैंने सूजी ली है उतना ही मुझे इसमें ऑयल लेना है। आप घी भी ले सकते हैं या फिर रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस सरसों का तेल इस्तेमाल मत करना क्योंकि सरसों का तेल जो है बहुत स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस का होता है। तो चलिएगा, अब जो सूजी मैंने ली थी एक कटोरी, वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है कढ़ाई के अंदर। तो चलिएगा, अब हम इसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं। तो अगर आपको ऑयल थोड़ा सा कम लगे तो अपने अनुसार डाल सकते हैं। तो देखिएगा, मुझको थोड़ा सा तेल कम लगा था तो मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल इसके अंदर और, और ऐड कर दिया है। तो चलिएगा, मैं इसी तरीके से स्पैचुला की सहायता से चला चला कर इसको अच्छी तरीके से पका लूँगी। हमको इसको बिल्कुल डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस जो इसका कच्चापन होता है हमें बस इसका वो मारना है। और कच्चापन कैसे पता चलेगा, जब जो हमने ये रिफाइंड ऑयल डाला है ये और सूजी जब बिल्कुल अलग अलग हो जाएंगे तब पता लग जाएगा कि जो ये सूजी जो है वो अच्छी तरीके से भुन चुकी है। तो आप बिल्कुल से बिल्कुल पूरी video को ज़रूर से ज़रूर बिल्कुल पूरा वॉच कीजिएगा ताकि आपको बिल्कुल एक टू एक जो इसके स्टेप हैं बनाने के वो आपको बिल्कुल समझ में आए। तो देखिएगा, मैं इसी तरीके से, तो आप देख सकते हैं सूजी किस तरीके से हो गई है। जो सूजी है और जो जो ऑयल जो मैंने इसके अंदर डाला है वो बिल्कुल एकदम सेपरेट हो चुका है, अलग-अलग हो रहा है बिल्कुल। तो आप देख ही सकते हैं। तो मैंने ये थोड़े से काजू, किशमिश और गोला लिया है जिसको मैं इसकी सूजी के अंदर डाल के थोड़ा सा भून लूँगी क्योंकि मैंने पहले इसको भूना नहीं था। तो चलिएगा, मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ। तो चलिएगा, मैंने ये एक कप मैंने सूजी ली थी तो मैंने चार कप पानी लिया है जिसमें मैंने फूड कलर मिला लिया है। आप चाहें तो आप केसर भी इसके अंदर मिला सकते हैं और चाहें तो आप शुगर सिरप भी इसके अंदर मिलाकर डाल सकते हैं, पर मैं चीनी इसमें बाद में यूज़ करूँगी। तो बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि मैंने इसमें एक कटोरी सूजी का यूज़ किया है तो मैंने चार कटोरी इसके अंदर पानी डाला है। तो मैंने पानी के अंदर फूड कलर मिला लिया था, आप चाहें तो इसमें केसर के धागे ही मिला सकते हैं। तो चलिएगा, मैं ढककर इसको अच्छी तरीके से पका लेती हूँ। तो मैं इसको बीच बीच में इसके लिए हटा हटा कर इसको चलाती रहूँगी जब तक ये बिल्कुल गाढ़ा नहीं हो जाता है।
तो आप देख सकते हैं सूज, सूजी ने पानी जो है पीना शुरू कर दिया है। तो चलिएगा फिर से मैं ढक के पका लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। तो मैं अब इस इस स्टेज में मैं इसके अंदर चीनी डाल दूँगी। तो मैंने गैस ऑफ़ कर दी थी क्योंकि इसकी जो सूजी की छींटें हैं वो मेरे हाथ पर आ रही थी तो मैंने गैस ऑफ़ कर दी है। तो मैं चीनी को चलाने के बाद फिर मैं इसको दोबारा से इसकी गैस ऑन करने के बाद मैं दोबारा इसको पकाऊँगी। तो चलिएगा तो आप देख ही सकते हैं धीरे धीरे करके ये थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में हो रहा है और और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो रहा है। तो देखिएगा, इसी तरीके से मैं चीनी को अच्छी तरीके से इसके अंदर घोल दूँगी। फिर मैं उसके बाद जो है तो आप देख ही सकते हैं कितना ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये देखने में। अभी मुझे इसको और पकाना है। आप चाहें तो ऐसे भी इसको सर्व कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसको थोड़ा सा और गाढ़ा करना हो तो गैस जलाकर इसको और थोड़ा सा गाढ़ा कर सकते हैं। तो चलिएगा, अब मैं फिर से इसकी गैस जो है ऑन कर दूँगी। अब मैं फिर से इसको थोड़ी देर के लिए और पका लूँगी, चार से पाँच मिनट के लिए, जब तक ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाता है। तो देखिएगा, ये बिल्कुल एकदम shadiyon wala halwa जो है बिल्कुल इसी तरह बनकर एकदम तैयार हुआ है, जो शादियों में नहीं मिलता और bhandare में जो मिलता है बिल्कुल एकदम tasty सा हलवा, एकदम टूट पड़ता है खाने के लिए। तो बिल्कुल उसी तरीके का बिल्कुल एकदम स्वादिष्ट सा, एकदम दानेदार हलवा जो है बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे एकदम से झटपट बनाकर एकदम तैयार कर सकते हैं। यकीन मानिएगा ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो चलिएगा, थोड़ा सा इसको मैं हवा लगाने के बाद, थोड़ा सा ठंडा करने के बाद अब मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है और सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। आप इसे जो एक से डेढ़ साल के बच्चे होते हैं, आप उनको भी खिला सकते हैं। बस आप इसके अंदर ड्राई फ्रूट ना डालें क्योंकि उनके दांत नहीं होते हैं तो वो चबा नहीं पाएंगे इसको। आप चाहे तो काजू और बादाम का जो पेस्ट बनाकर या फिर उसको पीस के भी डाल सकते हैं। तो अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से प्लीज़ like and share तो ज़रूर ही कर देना और चैनल पर अगर नए आए हो तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो चलिएगा, अब मैं आपसे मिलती हूँ अब नेक्स्ट video में एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी मस्त सी video के साथ। तो जब तक के लिए bye bye and take care.